नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तुवेर ठोठा की रेसिपी। ये खास करके सर्दियों में खाए जाते हैं, बहुत ही स्पाइसी और बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। ये ये जो तुवेर आती है ना एकदम फ्रेश वाली, उससे बनाए जाते हैं ये तुवेर ठोठा और इसे सर्व किया जाता है एकदम बढ़िया से बाजरे की रोटी और जो पाव आते हैं ना उसके साथ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। जब आपको कुछ चटपटा कुछ मज़ेदार खाना हो ना तो हमेशा ही चाट ये सब ना खाएं, ये तुवेर ठोठा बनाए, बहुत ही स्पाइसी बहुत ही मज़ेदार। उसके लिए आपको ये फ्रेश तुवेर ले लेनी है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, मैंने 500 ग्राम जितनी ली है। अब गैस को ऑन कर लेना है, प्रेशर कुकर रख देना है और ये तुवेर को इसके अंदर आपको डाल देना है। साथ ही साथ एक गिलास पानी डाल देना है, थोड़ा सा नमक डालकर इसे ढककर 3 सीटी आने तक आपको इसे पकाना है। जब तक ये पक रहा है मैंने यहाँ पर एक ओखली ले ली है। इसके अंदर हम डालेंगे आधी इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर। इसी के साथ 4 हरी मिर्ची को इस तरह से हाथों से तोड़कर ही हम डाल देंगे। और यहाँ पर ना तकरीबन मैंने 8 से 10 लहसुन की कलियाँ ली थी, इसे भी छील कर हमें पूरी पूरी डाल देनी है और इसे अच्छे से हमें कूटना है। ये जो ओखली में कूटते हैं ना, इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। गैस को ऑन कर लेना है, एक कढ़ाई रख देनी है और इसमें डालना है आधा कप तेल। इसमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा जाता है और स्वादिष्ट बहुत ही। ये हमने अच्छे से कूट लिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो ये अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन को जो कूट के रखा था इसके अंदर डाल देना है। अच्छे से भूनना है इसे। जब तक इस तरह से हो जाए ना तब तक आपको इसे भूनना है। आप देख सकते हैं। अब इसके अंदर आपको डालना है 2 बारीक कटे हुए प्याज, एकदम बारीक भी नहीं, इस तरह से थोड़े से मीडियम बारीक कटे हुए प्याज, और इसे भी आपको अच्छे से 1 से 2 मिनट तक भूनना है। इस तरह से हो जाए ना तब आपको इसके अंदर डालना है 1 कप लहसुन कटी हुई, जो ताज़ी लहसुन आती है ना वो आपको कटी हुई इसके अंदर डाल देनी है, अच्छे से मिलाना है। और 1 कप हरा प्याज, 1 कप हरी लहसुन और 1 कप हरा प्याज अच्छे से मैंने इसे काट कर वॉश कर लिया था, इसे डाल दिया, अच्छे से भून लेना है। उसके बाद इसके अंदर आपको 3 कटे हुए टमाटर डाल देने हैं और लगातार चलाते हुए इसे हमें 1 मिनट तक पकाना है। 1 मिनट हो जाए तो सारे मसाले डालेंगे इसके अंदर। सबसे पहले मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और इसके अंदर 1 चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है। अब लगातार चलाते हुए इसे हमें ना तकरीबन 3 से 4 मिनट तक ऐसे ही पकाना है। बीच बीच में आप है ना इस तरह से करछी की मदद से टमाटर को दबाते जाएं ताकि ये आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये पकना शुरू होंगे ना टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे। हमारी जो ग्रेवी है ना एकदम बढ़िया से तेल पर आ गई है।
और यहाँ पर तीन सीटी भी लग गई है, जो हमारी तुवेर है अच्छे से पक गई है। देख सकते हैं अच्छे से ये गल गई है। तो बस हमारी आप देख सकते हैं ग्रेवी भी कितनी बढ़िया लग रही है, एकदम मज़ेदार। इसके अंदर ये पकी हुई हम तुवेर डाल देंगे। मैंने पानी नहीं निकाला है, जो हमने एक गिलास पकाते वक्त पानी डाला था, पानी के साथ ही आपको तुवेर डाल देनी है और थोड़ा सा इस तरह से मैश कर लेना है, थोड़ा सा ही बिल्कुल। और इसके अंदर हम एक गिलास पानी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे ढककर आपको धीमी आंच पर तकरीबन सात से आठ मिनट तक पकाना है। तो धीमी आंच पर ही पकाइएगा। तो यहाँ पर सात से आठ मिनट हो गए हैं और काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है, काफ़ी बढ़िया कलर आ गया है। अच्छे से मिक्स करके एक चम्मच इसके अंदर हम डाल देंगे बटर और इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे इसके अंदर और इसे मिक्स करते हुए इसे हमें दो मिनट तक और पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिनट हो गए हैं और हमारी जो तुवे ठोठा है बनकर तैयार है। इतने मज़ेदार, इतने स्पाइसी, इतने ज़बरदस्त लगते हैं ना। इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी सेव डाल दी है, थोड़ा सा प्याज और बाजरे की रोटी और पाव, थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा प्याज और थोड़ी मूली। ये कॉम्बिनेशन इतना ज़बरदस्त लगता है ना, ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.